वालो, वाल्कम बेक टू माई YouTube चैनल , आप सभी अच्छे होंगे , और आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर हम तर चरी एकसरसाईज जिसे आप करें अपने कि बाइस EPS को भी बड़ा कर सकते हैं और मतलब उस EPS को करने से आपकाild अफसे भी बड़ा दिखेगा और अपका बैक्क थोड़ा बडल दिखेगा तो आज हम ट्राइसेप्स करेंगे और अच मैं आको ट्राइसेप मसल के चार एफ़ेक्टिव EPS cima के बारे में बता हुआ और उसकी मुवमेंट क्या होती है इस तरीके से हम एक्स इसको परफॉर्म करना है वह सारा तरीका आपको बता हुआ हमें वीडियो को पूरा देखें आप workout स्टार्ट करेंगे वर्काउट स्टार्ट करने से पहले हम अपने त्राइसस मसल को एकटिभ करेंगे और एक्टिभ करने यह वह मारूं danced एकुछ ना पर तactly करेंगे यो कि और थे लुझा सकते हूं आप को इतना लो ना पड़ेगा और जो आपका हाथ है इसको आप diamond इतना ही close रखेंगे और algo जो आपका है वो straight सीधा हो जाएगा you bend और chest को लेकर हो गया अपने fingers के पास और down जब उपर squeeze करोगे वसल को stretch करोगे तो proper hold करना है और rock करना algo को तो यह था हमारा bench पे close grip push up जो आपके triceps के long head muscle को hit करेगा और आपका triceps active हो जाएगा workout के लिए और इसके बाद हम workout start करेंगे तो हमारी first exercise है skull crusher जिसे की नहीं extension भी खा जाता है तो मैं बताता हो आपको कैसे करना है तो यह skull crusher आप फ्लैट पर बैंच पर कर सकते हो और इसे आप डिक्लाइन बैंच पर प्रफॉर्म कर सकते हो तो हम अभी basic beginners के लिए बना रहे तो फ्लैट बैंच पर करेंगे और मैं बताता है इसको कैसे करना है इसमें जो आपको अपर बोडी पार्ट है वही बैंच पर होल्ड होगा बाकि लोर बोडी पार्ट आपको बैंच से नीचे रखना है अपने लोर बैंच से नीचे का पूरो पार्ट आपका नीचे डाउन की इसकी एंदो ने आपको श़ोंडर के लिए पार बना थी आपका ये जो आपका इस शोलडर रहे उसके पार और इस तरीके से हम इस ग्रिप को पकडेंगे और आपको बाहर को निगोंना है हुआ आपका सीधा रहेगा स्ट्रेट और डावन यह तो यह था हमारा स्कर्ल क्रेशन इसकी जो मुवमेंट होगी आपकी वह बिल्कुल एल्गो को स्ट्रेट रुकने है नाइन्टी डिग्री पे और इसके बढ़ा सकते हैं तो आपको चार स्करने करने है रैपरेटिशन पंदरा बारा दसाट और उसके एकवडिक इस बढ़ाएट बढ़ा तो कि अपे इसकेज़ रहता है तो अब हमारी नेक्स्ट एक्सराइज है पुल्ली पुश्डाउन तो अभी हम केबल मशीन तो आरेगे पुल्ली पुश्डाउन मशीन में हम नॉर्मल बार का यूज़ करेंगे और इसमें जो ग्रेप पकड़नी है आपको ये इसके एंड से पकड़ना है और जो आपका हाथ होगा एलगो होगा वो बिल्कुल स्कृइट होगा शोलडर के पैलार और जो आपको हाथ मूव होगा सिफ और फोर आम सकी होगा वह यहां तक मूव होगा और नीचे मुप स्कूइस करना है मुप के उसी पार्ट करेक्ट हो चाहिए जिस मुपाट के आपको एक्सराइस कर और इतना धाउन जाएगा ये वोल्ड बीच्छ जाके मुस्ल को स्कुिस करना है पिक चाए हम अअगर किसे और लोगण है अगर है इस एक्सेसाइज में आपको आपके हाथों को प्रॉपर स्कुइज करना है और इसके भी आपको चार सक लगाने है रेपेटिशन पंद्रावारा दसाव आठ और इस मशीन में आप मुवमिट का खास जान लगे प्यूंकि जादा तर एक्साइज गलत करते हैं वो कहीं करते है के आथों को पीछे च्प्रीं रखते हैं कई आगे रखते हूं और यह उपकी करते हैं यह सारे कोशन घरत होते हैं तो मुवमेंट का खास जान रखे जो आपकी मुवमेंट होगी पोस इस तरीके से होगी और इस तरीके अपनिटरे इक्साइस है वो है बोथ एंद डमबल कि यह भी आप खड़े हो के भी कर सकते हो नौर्माली आप अपने बैंच पे बैठ के भी कर सकते हो तो मैं बखो बताता हूं इसको किस तरह से परकॉंग करना है तो बोथ हैं डंबल में आपका जो होगा बिलकुल स्ट्रेट होगा सीधा और हातों को पीछे मुव करना है इतन इसकी जो मुवमेंट है इसमें आपको अपना अल्गो यह जो है यह पार्ट आपको स्ट्रेट अगना सीधा और हाथ बैंड होंगे जो आपका हाथ बैंड होगा वह आपके अल्गो से थोड़ा सा डाउन होगा हलका सा और फिर उपर स्कुष करना इसको और डाउन जब होगा और उपर स्कुष होगा इस तरीके से आपके बोधें डंबल एक्स्टिंशन के एक्सराइज होगी और इसके भी आपको चार्जक लगाने है रेपेटिशन पंदरा बारा दस आठ अब हमारी नेक्स्ट और लास्ट एक्सराइज है वो है पैलर डिप्स सो मैं आपको मताता हूं पैलरडिप्स कैसे करना है आपको जो हाथ होगा वह फिस एलडर के पैलर रहे गा वाइद एक को अपको शोडर के पैलर एकना है दोनों हमातों को और बेंच कुछा है स्टेको पैर को मीज को क्लॉक कि ए ज नहीं में बेंगे और सब्स बोड़ने अधूए नहीं कि कि नीचे का कि आपको बोल्ड करना है और स्टेच करना है अपने प्राइस मतल को यह मुझा स्टेच करना है इसमें आपका हाथ शूर्डर के पहलर रखेंगे आपके से वह बिल्कु स्टेच रहेंगे यहां ओं ये गलत होता है इसमें आपको इस हनका बैंड करना है बैक को सीधह रहेंगे और éstर कम प्रुठ नीचे mul莘 और इसए हातों आपको अपने तो यह तरीका है आपका पहला डिप्स का आप इस तरीके से पहला डिप्स कर सकते हैं इसके विए आपको चाशट करने हैं बट्रेटेशं आपके सेम होंगे minimum 10 laps निकालने आपको आपको लगे कि इसमें आपका body weight काफि हल्का लग रहा है तो आप अपनी थाइस पे वेट भी रख सकते हैं जिससे आपका प्रेशर और ज्यादा ट्राइसप्स मसल पर बढ़े हैं तो हमारी चार एक्सराइज ट्राइसप्स मसल की यहीं खतम होती है और यह बेसिक एक्सराइज थी ट्रैसप्स की जो कि नॉर्मली बिगनर्स आराम से अपने जिम पर जाके इन चारो एक्सजाइस को परफॉम करके अच्छी ग्रोथ कर सकते हैं और इससे अपका बाइसेप्स भी बड़ा दिखेगा जितनी ज्यादा ट्राइसेप्स हैवी होंगे अपके उतना ही ज्यादा बढ़ा आपका ब और कमेंट में बताए मुझे कि नेक्स किस बोडी पार्ट के एक्ससाइज आपको वीडियो चाहिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और वर रहे हुआ